राश्चवा सदश्य सुशील कुमार मोदी ने बिहार सरकार पर एक बड़ा आरोप लगाया है मोदी ने कहा है कि बिहार सरकार जो है वो अपराधियों को बचाना चाहती है साथी साथ सुशील मोदी ने कहा है कि नितीश कुमार जो पहले थे वह अब नहीं है नितीश कुमार लगातार अपराधियों को संगरक्षंग देने में लगे हुए हैं उन्हें बचाने में लगे हुए हैं आपको बताते हैं कि शुशील कुमार मोदी ने दो प्रकरन उठाये हैं उन्होंने कहा है कि विजय शिंग की जिस प्रकार हत्या कर दिये हैं और उसके बाद बिहार सरकार की प्रशाशन कह रही है कि विजय शिंग की मौत जो है वो हाड अटेक के कारण हुई है साथ ही साथ दूसरा प्रकरन उन्होंने दुराया है और कहा है कि रौकी यादब जो कि जद्यू MLC मनोर्मा देवी के पुत्र हैं उनके मामले को लेकर शुशील कुमार मोदी ने ट्विट के माध्यम से विरोध प्रकट किया है आपको उनका ट्विट पढ़कर बताएंगे कि शुशील कुमार मोदी ने नितीश कुमार को लेकर क्या कुछ कहा है शुशील कुमार मोदी कह रहे हैं कि नितीश कुमार अपराधियों को बचा रहे हैं हत्या को वो हार्ड एटेक बटा रहे हैं जद्यू MLC के पुत्र को कमजोर पैरवी कर उम्र कैद से बचाया गया है विपक्ष के विजय शिंग की हत्या को स्वभाविक वित्यू बताया गया है हिम्मत है तो लाटी चार्ज की CBI जाज कराएं रोड रेज मामले में सुप्रीम कोड जाएं आपको पता दे कि राज शभाव शदस सुशिल कुमान मोदी ने कहा है कि बिहार सरकार के सत्ता रूट दल से जुरे हत्यारे को साफ बड़ी करा सकती है और आजीवन करावास पाए बाहवलियों की रिहाई के लिए कानून बदल सकती है लेकिन यदि कोई विपक्षी दल कहो तो उसका हत्या को हाड एटेक बताने वाली पोस्ट माटम रिपोर्ट भी जारी कर सकती है आपको बता दें कि मोधी कह रहे हैं कि जद्यू MLC के पुत्र रौकी यादब को रोडरेज की चर्चित घटना में आजीवन करावास की सजा से बड़ी कराने के लिए सरकार ने हाई कोट में न पुक्ता सबूत दिये न ठीक से पैड़ भी की सरकार बताए कि मई 2016 में आखिर वेवशाई आदित सचदेवा की हत्या किसने की थी आपको बता दें कि उन्होंने दूसरी ओर कहा है कि विधान सभा मार्च के दिन जब भाजपा कार्च करता विजय सिंग की मृत्यू लाठी चार्च से हो गई तब सरकार इसे हार्ड एटेक बताने में क्यों लगी हुई है अब जूटी पोस्ट मार्टम रिपोर्ट भी जारी हो गई है आगे सुसिल मोधी कह रहे हैं कि घटना के थोड़ी देर बाद ही जब पुलिस और सत्ता रूड दल घटना को हार्ड एटेक बताने लगे तब कि मेडिकल ऑफिसर के हिम्मत थी कि सरकार की राय के विपरीद पोस्ट मार्टम रिपोर्ट देते तो उन्होंने कटाक्ष किया है साब तोर पे बिहार सरकार के मिली भगत के बाद जो है अस्पताल प्रशाशन ने हार्ड एटेक जो है करार दे दिया आपको बता दें कि उन्ह पेली सराब से मौत और हत्या तक को श्वभाविक नित्यू शाबित करने का जुगार किये बैठी है बिहार सरकार ताकि अपराद के आंकरों से उसका चेहरा सरमसार नहों आगे वो कहते हैं कि नितीश कुमार जो है जो पहले नितीश कुमार थे जो अपराधियों को संगरक समलोक उन्हों ने उठाया है विजय शिंग की मौत और साती सात रौकी यादब प्रकरन तो आपको बता दें कि सुसील कुमार मोदी ने एक बार फिर से बिहार सरकार को घेरा है और बिहार सरकार से सवाल किया है कि आप अपराधि को संगरक्षंग देने में क्यों लगे हु पको बारे में आपके क्या विचार हैं और या फिर विजय शिंग की की मौत हुई है उसको जो पोस्ट मार्टम प्रकोट letter आया हाड एटैक बताया गया है उसके बारे में आप क्या तोचते है आप यह मारे कमेंट से बता सकते हैं धेखतेरा दब लिभशन के स्वाब सप न प्क्क.